हेलो फैमिली नमश्कार कैसे हैं आप सब आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे आज का जो वीडियो होने वाला है वो मोस्ट रिक्ष्टर टॉपिक है आज सब के काफी चादर कॉमेंट्स आ रहे थे कि मैं डिलेवरी के बाद क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए तो आज हम डिटेल में इसी बारे में बात करेंगे कि आपको डिलेवरी के बाद कौन से ऐसी चीजे हैं जो खाना चाहिए आज का वीडियो सबसे पहली चीज है आप अपनी डाइट में कम फैट वाले डेरी प्रोड़क्त यूज कर सकते हैं कम फैट मतलब कि जैसे कि आप अपनी डाइट में दूद ले ठीक है पनीर भी आप ले सकते हैं दूद जैसे कि एक गलास आप सुबह लीजे और एक गलास शाम को लीजे दूद डिलेवरी के बाद आपको जरूर लेना चाहिए पाद अंडे की पतली सी सबजी बना कर ले सकते हैं तीसरी चीज़ है आपको डालों का सेवन डिलिवरी के बाद जरूर करना चाहिए जैसे कि आपको डिलिवरी के बाद मुंकी डाल का सेवन करना चाहिए या मसूर डाल का सेवन करना चाहिए ये दो डाले ही डिलिवरी के बा हरी सबजीयां भी ठाज सकते हैं हरी सबजेंयों में लॉकी तोरी वग्यरा भी ले सकते हैं यह भी बहुत ज़्यादा है एल्दी होती है आपके लिए आपकी बोड़ी को जलदी ही रिकवर करने के सलब्स बरिकाल करने के Eg on the дер Li version के लिए और इस तरहा हुं आप ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं जो वीट प्रेड आता है वो आप ले सकते हैं बहुत जादा हेल्दी होता है तो आप ब्रेड चाहें तो चाय के साथ ले सकते हैं लेकिन जो चाय होगी वो जादा दूदवाली होगी उसमें चीनी बहुत कम होगी और चाइपती भी बहुत कम होगी ऐसी चाइप सेवन कर सकते हैं डिलेवरी के बाद आप ओस ले सकते हैं ओस में भरपूर मात्रमें नियूट्रिशन होते हैं जो आपके बच्चे को भी मिलेंगे आपके प्रेश्ट फीट के जरिये और आपकी जो कमजोरी है डिलेवरी के बाद उसको दूर करेंगे तो आप नमकीन ओट्स ले सकते हैं आप ओट्स को दूद में पका कर फूट्स टाल कर भी ले सकते हैं तो ये भी बता दूँ कि आपको delivery के बाद कौन से fruits लेने चाहिए तो delivery के बाद आप friends पपीता ले सकते हैं आप चीकू ले सकते हैं अगर seasonable अगर available है तो नहीं तो आप apple का सेवन भी कर सकते हैं delivery के बाद और कोई fruits आपको delivery के बाद नहीं लेना चाहिए इसके बाद पानी अच जल्दी रिकवरी करेंगी, आपका ब्रेस्ट फीट बढ़ाएंगी और पेट कम करने में भी मदद करेंगी इसके बाद नेक्स्ट चीज है हल्दी, हल्दी को भी आप अपनी डाइट में इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि घर में अगर आपके डिलेवरी के बाद लड़ू बन रहे हैं तो आप उसमें थोड़ा साथ आप दाल खा रहे हैं अद्रक का चून भी मिलवा सकते हैं, ये भी डिलेवरी के बाद बहुत ज़्यादा फायदे मन्द होता है, आपके इस तरों में दूट की मात्रा को भी बढ़ाता है आपकी बॉड़ी को जल्दी रिकवर करता है, इसके बाद चीज है बादाम, सुपई सुपई आप भीगे हुए बादाम जरूर लें, ये आपकी बॉड़ी को जल्दी रिकवर करेंगे और बचे के लिए भी फायदे मन रहेंगे आप भीगे बादाम नहीं लेना चाहती तो आप ऐसे ही सुखे बादाम भी ले सकती है, लेकिन आप चाहे तो लड़ू भी बनवा सकती है उसमें जो भी ड्राइफ फूट्स आपको पसंद है वो मिलाकर वो भी आप खा सकती है डिलेवरी के बाद इसके बाद आपको मैथी दानों का भी सेवन करना चाहिए, आप जैसे की मैथी दानों को लड़ू में भी मिलवा कर ले सकते हैं आप जैसे की रात में मैथी दाना भीगो कर सुबह उनको अच्छे तरीके से बॉइल करके वो पानी भी पी सकते हैं इससे बहुत ज़्यादा फायदे आपको ये मिलेंगे कि आपकी इस तरों में दूट की मात्रा बढ़ेगी आपका बजन भी तेजी से कम होगा साथ में आप तिल का से वन भी डिलेवरी के बाद कर सकती हैं आप तिल के लड़ू बनवा सकती हैं चाहे तिल सफेद हो या काले हो किसी भी तरीके के तिल का से वन आप डिलेवरी के बाद कर सकती हैं अब जानते हैं कौन से सी चीजे हैं जो आपको delivery के बाद नहीं खाना है. तो friends सबसे पहली चीज है कि आपको जादा मिर्च मसाले का खाना, जादा नमक का खाना, जादा मीठा delivery के बाद नहीं खाना है. इसके बाद दूसरी चीज जादा तेल वाली चीजे भी आपको नहीं खाने है पूरियां पराठे वगेरां जादा तेल में जो फ्राई होती है चीजे उनका सेवन आपको नहीं करना है इसके बाद तीसरी चीज ऐसी सबजियां ऐसे फूड जो ज़्यादा गैस बनाते हैं उनका सेवन भी आपको डिलेवरी के बाद नहीं करना चाहिए जैसे की बैगन, अरवी, भिंडी और जैसे की उड़त की दाल, अरहर की दाल इन चीजों से क्या होता है कि गैस ज़्यादा बनती है, आपको जब गैस बनेगी है बच्चे को भी गैस बनेगी वक् unemployment अगागा नहीं खाने है कम से कम 40-45 दिनो तक साथ में जादा कैफीन का सेवन भी नहीं करना है, थोड़ी बोड़ी कम चाही पती वाली आप चाही ले सकते हैं लेकिन कासेवन पिल्कुल ना करें बाद सबसे important चीज कुछ भी दिक्कत आपको होती है आपको जैसे की fever आ गया है दर्द है कुछ भी है बिना डॉक्टर के पूछे हुए आपको कोई भी medicine नहीं लेनी है क्योंकि आपका बच्चा आपका दूद्ध पी रहा है नुकसान हो सकता है इसलिए जब तक डॉक्टर से सारी समझ में आ गई होंगे आपको क्या करना है क्या और अगली वीडियो में तब तक अपना धियान रखिए इसीदार के से देखते रहे रिशू बेबि के अढ़र सारा प्यार दिजैंग झाल झाल